आदिनालात मंगेशकर अवर्ड सम्हारों मुंबई में अव़ाज सम्हारों का आयोजन किया जा रहा है आपको सीधा लेज़ेंगे जहां पुरुसकार सम्हारों में पुरुदान। विश्व के अने काने कदेश साश्चर वंदन कर रहे हैं आप ही के कारण भारत का विश्विक सम्मान गर्व से उन्नत हुआ है विश्व के कई सरवोच पुरसकारों से आप सम्मानित हुए है भारत रत्न सुश्री लता दीदी मंगेशकर और आपका नाता भाई बहन जैसा सत्य रूप एवं शब्दों से परे था असामान्य एवं लोकोत्तर महामानव होने के नाते आप दोनों ने पूरे विश्व को गवरवानवित किया है लोक कल्यान आपका ध्यास है भारत गवरव आपका श्वास है निश्काम कर्मयोग आपका प्रयास है और क्रणवन्तो विश्वमार्यमा आपका विश्वास है आज चैत्रकृष्ण नवमी शुबकृत नाम संबत सर शके 1944 रविवार दिनांग 24 अप्रेल 2022 के मंगल दिन मास्टर दिनानाथ स्मृती प्रतिष्थान द्वारा सुष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष शम पंडित रिदयनात मंगेश कर अध्यक्ष प्रदान मंत्री जी से अन्रोध है कि आप ये पुरसकार ग्रहन करने मंच पर पधारें साथ ही मंगेश कर कुटुम के सदस्य मीनाताई खड़ी कर शुमति आशा भोसले और आधिनात मंगेश कर देवी और सजनों आपने शायद नोट किया होगा कि शुरुवात की मंच की प्रारंबिक और पचारिकता के बाद प्रधान मंत्री जी ने जोर दे कर कहा था कि मैं नीचे बैठ हूँगा मैं प्रेक्षकों के साथ बैठ हूँगा क्योंके मुझे पुरसकार स्वीकार करना है जन सामान्य के रूप में He didn't want to receive the award from the exalted perch of a PM but only as a common citizen इसलिए इस असाधारन अलंकरन लता दिनानात मंगेश कर पुरसकार के लिए मैं अनुरूद करता हूँ सामान ने भारतिय नागरिक्ष्री नरेंद्र मुदीची से कि वे ये पुरसकार स्वीकारे आप ये भी शायद जानते ही होंगे कि अवपिचारिक अभिवादन के अलावा हमारे पुरसकार स्वीकार नहीं करते लेकिन सारे देश की दीदी भारत रतनलता मंगेश कर के लिए उन्होंने ये अपवाद स्वीकारा है कि अवप बतान है वीचस अगर यहां बैठे कोई फिल्मकार फिल्म बनाना चाहें तो शीर शक हो सकता है फिर से भाई हो तो ऐसा देवियों सजनों ऐसे जटिल कारिक्रमों की तैयारियां बड़े नियो जित धंग से की जाती है इवेंट मैनेजमेंट के सिध्धान्तों के अनसार मैनेजमेंट मैनेजमेंट के सिध्धान्तों के अनसार मिनिट टु मिनिट सूची तैयार की जाती है किसे कवाना है कितने मिनट तक बोलना है लेकिन मेरा ये विष्वास है के जहां आदर्णिय नरेंद्र मोदी जी हो उसमें इस जहां तक उनका सवाल है इस मिनिट टू मिनिट को बिलकुल खारिश कर देना चाहिए क्योंकि देश ये चाहता है कि मोदी जी बोलते रहें हम सुनते रहें और और वो इसलिए कि जो वो बोलते हैं वो करके दिखाते हैं और जो वो करते हैं वो देश के हित में होता है रेवियो और सज्जनों भारत गनराज के प्रधान मंत्री हादर्निय श्री नरेंद्र मोदी स्री सरस्वते नमः बानी परंपरा के पुनीत आयोजन में हमारे साथ उपस्तित महराष्ठ के राजपाल स्री भगत सिंग कोश्यारी जी महराष्ठ विधान सभा प्रतिपक्ष के नेता स्री देवेंद्र फड़न्विश जी महराष्ठ सरकार में मंत्री स्री सुभात देशाई जी आदेने उशा जी आशा जी आदेनात मंगेश कर जी मास्टर दिनानात स्मृति प्रतिष्टान के सभी सदसेगन संगीत और कडा जगत के सभी विशिस्ट साथियों अन्य सभी महरभाव देवी और सजनो इस महत्वपुण आयोजन में आदेडिया रदेजनात मंगेश कर जी को भी आना था लेकिन जैसे अभी आदेनात जी ने बताया तब यह ठीक नहीं होने के वज़े से वो यहाँ नहीं आ पाए मैं उनके जल्द स्वस्त होने की कामना करता हूँ साथियो मैं अपने आपको बहुत उपयुक्त यहाँ नहीं है अनुभो कर रहा हूँ क्योंकि संगीत जैसे गहन विशे का जानकारत मैं बिल्कुल नहीं हूँ लेकिन सांस्कृतिक बोट से मैं यह महसूस करता हूँ कि संगीत एक साधना भी है और भावना भी है जो अव्यक्त को व्यक्त कर दें वो शब्द है जो व्यक्त में उर्जा का चेतना का संचार कर दें वो नाध है और जो चेतन में भाव और भावना भर दें उसे सुरुष्ट्री और संवेदना की परकाश्टा तक पहुंचा दें वो संगीत है आप निस्पुरू बैठे हो लेकिन संगीत का एक स्वर आपके आँखों से आंसु की धारा बहा देता है ये सामर्थ होता है लेकिन संगीत का स्वर आपको वैराग्य का बोध करा सकता है संगीत से आपमें विर्रस भरता है संगीत मात्रुत्वों और मम्ता की अनुभूती करवा सकता है संगीत आपको राष्ट भक्ती और कर्तव्य बोध के सीखर पर पहुंचा सकता है हम सब सोभाई बे साली हैं कि हमने संगीत की इस सामर्थ को इस शक्ती को लता दीदी के रूप में साक्षा देखा है हमें अपनी आखों से उनके दर्शन करने का सौभागी मिला है और मंगेश का परिवार पीड़ी दर पीड़ी इस यग्य में अपनी आहुती देता रहा है और मेरे के लिए तो यह अनुभव और भी कहीं बढ़कर रहा है अभी कुछ सुर्खियां हरिश जी ने बता दी लेकिन मैं सोच रहा था कि दीदी से मेरा नाता कब से कितना पुराना तो दूर जाते जाते याद आ रहा था कि शायद चार साड़े चार दसक हुए होंगे सुधिर फरके जी ने मुझे परिच्चे करवाया था और तब से लेकर के आग तक इस परिवार के साथ अपार्स ने अंगिनत कटना है मेरे जीवन का हिस्सा बन गई मेरे लिए लता दिदी सूर सामरागे के साथ साथ और जिसको कहते हुए में जे गर्वन भोता है वो मेरी बड़ी बहन थी पीडियों को प्रेम और भावना का उपहार देने वाली लता दिदी उन्जों से में हमेशा उनकी दरब से एक बड़ी बहन जैसा अपार प्रेम मिला है मैं समझता हूँ इससे बड़ा जीवन का सोभाग्य क्या हो सकता है शायद भहुत दसकों के बाद ये पहला राकी का तिवार जब आएगा दिदी नहीं होगी सामान्य तोर पर किसी सम्मान समहरों में जाने का और जब अभी हरिज जी भी बता रहेते हैं कोई सन्मान ग्रहन करना अब मैं थोड़ा उन विशे में धूरी रहा हूं मैं अपने आपको एड़्जस नहीं कर पाता हूं लेकिन पुरसकार जब लता दिदी जैसी बड़ी बहन के नाम से हो तो यह मेरे लिए उनके अपनत्व और मंगेशकर परिवार का मुझ पर जो हक है उसके कारण मेरा यहाना एक प्रकार से मेरा दाइस्त्व बन जाता है और यह उस प्यार का प्रतीख है और जब आजिना जी का संदेश आया मैंने मेरे क्या कारकम है मैं कितना भीजी हूँ कुछ पोचा नहीं मैंने का भाया पहले हा कर दो मना करना मेरे लिए मुंकी नहीं देए मैं इस पुरसकार को सभी देश वालचों के लिए समर्पित करता हूँ जी तरह लता दिदी जन जन की थी उसी तरह उनके नाम से मुझे दिया गया है पुरसकार भी जन जन का है गता दिदी से अक्सर मेरी बात्चीत होती रहती थी वो खुद से भी अपने संदेश और आसिरवाद भेचती रहती थी उनकी एक बात शाद हम सब को काम आ सकती है जिसे मैं भूल नहीं सकता हूँ मैं उनको बहुत आदर करता था लेकिन वो क्या कहती थी वो हमेशा कहती थी मनुश्य अपनी उम्र से नहीं अपने कार्य से बड़ा होता है जो देश के लिए जितना करे वो उतना ही बड़ा है सफलता के सिखर पर ऐसी सोच से व्यक्ति की महानता उसका हमें एहसास होता है लता दिदी उम्र से भी बड़ी थी और कर्म से भी बड़ी थी हम सभी ने जितना समय लता दिदी के साथ गुजा रहा है हम सब जानते हैं कि वो सरलता की प्रतिमूर्थी थी लता दिदी ने संगीत में वो स्थान हासिल किया कि लोग उन्हें माज सरस्वती का प्रतिरूप बानते थे उनकी आवाज में करीब असी सालों तक संगीत जगत पर अपनी छाप छोड़ी थी ग्रामो फोन से सुरू करें तो ग्रामो फोन से कैसे पिर सीडी फिर डिवीडी फिर पेंडरायू ऑनलाइन विजिक और एप्स तक संगीत और दुनिया की कितनी बड़ी यात्रा लताजी के साथ साथ तै हुई है सिनेमा की चार पाँच पीडियों को उन्होंने अपने आवाद दी भारत रत्म जता सर्वोच सन्मान उन्हें देश ने दिया और देश गवर्णान मित हुआ पुरा विश्व उन्हें सुर समराग ने मानता था लेकिन वो खुद को सुरों की सामरागी नहीं बलकि साधी का मानती थी और यह हमने कितने ही लोगों से सुना है कि वो जब भी किसी में गाने के रिकॉर्डिंग के लिए जाती थी तो चपले बहार उतार देती थी संगीत की साधना और इस्वर की साधना उनके लिए एक ही था साथियों आदी शंकर के अद्वेट के सिध्धान को हम लोग सुनने समझने की कोशिश करें तो कभी कभी उल्जन में भी पड़ जाते हैं लेकिन मैं जब आदी शंकर के अद्वेट के सिध्धान की तरफ सोचने की कोशिश करता हूं तो अगर उसको सरल सब्दों में मुझे कहना है उस अद्वेट के सिध्धान को इश्वर का उच्चारण भी इश्वर का उच्चारण भी स्वर के बिना अधुरा है इश्वर में स्वर समाहित है जहां स्वर है वही पुर्णता है संगीत हमारे रदे पर हमारे अंतरमन पर असर डालता है अगर उसका उद्गम लताजी जैसा पवित्र हो तो वह पवित्रता और भाव भी उस संगीत में घुल जाते हैं उनके व्यक्तित्व का हिस्सा हम सब के लिए और खासकर युवा पीडी के लिए एक प्रेड़ा है साथियों लताजी की ससरीर यात्रा एक ऐसे समय में पूरी हुई जब हमारा देश अपनी आज़ादी का अमरित महुत्सों मना रहा है उन्होंने आज़ादी के पहले से भारत को आवाज दी और इस 75 सालों की देश की आत्रा उनके सूरों से जुड़ी रही इस पुरसकार से लताजी के पताजी दिनानाथ मंगेशकर जी का नाम भी जुड़ा है मंगेशकर परिवार का देश के लिए जो योगदान रहा है उसके लिए हम सभी देशवासी उनके रणी है संगीत के साथ साथ राष्ट भक्ती की जो चेतना लतादीदी के भीतर थी उसका अस्रोत उनके पिताजी ही थे आजहादी की लड़ाई के दोरान शिमला में ब्रिटीस वाइरस के वैसरा के कारकम में दिनानाथ जी ने बीर सावरकर का लिखा गीद गया था ब्रिटीस वाइसरा के सामड़े ये दिनानाथ जी ही कर सकते हैं और यूजू को पर कर सकते हैं और उसकी थीम पर प्रदर्शन भी किया था और बीर सावरकर जी ने ये गीद अंग्रेजी हकुमत को चुनावती देते हुए लिखा था ये साहस ये देशवक्ती दिनानाथ जी ने अपने परिवार को विरासत में दी जी लताजी ने संभवतह कहीं एक बार बताया था कि पहले वो समाद सेवा के ही खेतन में जाना चाहती थी लताजी ने संगीत को अपनी आराधना बनाया लेकिन राष्ट प्रेम और राष्ट सेवा उनके गीतों के जरिये भी प्रेरणब पाती देगी चत्रपदी सिवाजी महाराज पर बीर साबर जी का लिखा गीत हिंदू नर्सिमा हो हिंदू नर्सिमा हो या समर्थ गुरु रामदा जी के पद हो लताजी ने सीव कल्याण राजा की रिकॉर्डिंग के जाए उन्हें अमर कर दिया है मेरे बतन के लोगों और जय हिंद की सेना यह वो भाव पंक्तिया हैं जो देश के जन जन की जुबा पर अमर कर दी उनके जीवन से जुड़े से कितने ही पशे लतादीदी और उनके परिवार के योगदान को भी अमरित महुत्सों में हम जन जन तक लेकर जाएं यह हमारा कर्तब भी है साथियों आदेश एक भारत स्रेश्ट भारत के आत्म उश्वास के साथ आगे बढ़ रहा है लताजी एक भारत स्रेश्ट भारत की मधूर प्रस्तूती की तरह थी आप देखिए उन्होंने देश की तीस से जादा भाषाओं में हजारों गीत गाए हिंदी हो मराटी हो, संस्क्रित हो या दुछी भारत के भाषा है लताजी का स्फर वैसा ही हर भाषा में गुला हुआ है वो हर राज्य, हर छेत्र में लोगों के मन में समाई हुई है भारतियता के साथ संगीत कैसे अमर हो सकता है यह उन्होंने जी करके दिखाया है उन्होंने भगवद गीता का भी सस्वर पाट किया और तुलसी, मिरा, संत ग्यानेश्वर और नर्सी महता के गीतों को भी सबाज के मन मस्तिष्क में घोला राम चरीद मानस की चुपाईया सलेकर बापू के प्रिय भजन बैश्न भजन तो तेने रेकाई है तब सब कुछ बत लताजी के आवाज से पुनर जिवित हो गए उन्होंने तिरुपति देवस्थानम के लिए गीतों और मंत्रों का एक सेट रेकॉर्ड किया था जो आज भी हर सुवें वहाँ बजता है यानि संस्कृति से लेकर के आस्था तक पूरप से लेकर के पस्चिम तक उत्तर से दक्षिन तक लताजी के सुरों के पुरे देश को एक सुत्र में पिरुणों का काम किया दुनिया में भी वो हमारे भारत की सांस्कृतिक राज़दूत थी वैसा ही उनका व्यक्ति के जीवन भी था पूरे में उन्होंने अपनी कमाई और मित्रों के सयोग से मास्टर दिनानात मंगेश कर हस्पिटल बनवाया जो आज भी गरीबों की सेवा कर रहा है और देश में शायद बहुत कम लोगों के तक ये चर्चा पहुँची होगी कोरोना कालखन बे देश की जो इनी चुनी अपस्पताले जिनोंने सरवादिक गरीबों के लिए काम किया उसमें पूने की मंगेश कर अस्पताल का नाम है साथियों आज आज़ादी के अमरत महुत्सों में देश अपने अतीत को याद कर रहा है और देश बविश के लिए नए संकल्प ले रहा है हम दुनिया के सबसे बड़े स्टार्ट अप इको सिस्टिम में से एक है आज भारत हर शेत्र में आत्म निर्वर मन्ने की और आगे बढ़ रहा है विकास की ये यात्रा हमारे संकल्पों का हिस्सा है लेकिन विकास को लेकर भारत की मौलिक द्रस्टी हमेशा अलग रही है हमारे लिए विकास का अर्थ है सबका साथ, सबका विकास, सबका विस्वास और सबका प्रयास सबके साथ और सबके लिए विकास के इस भाव में बसुधे उक्रुम कम की भावना भी शामील है पूरे विश्व का विकास पूरी मानवता का खाल्यान ये केवल भवतिक सामर्त से हासिल नहीं किया जा सकता इसके लिए जरूरी होते हैं मानवी ये मुल्य इसके लिए जरूरी होती है अध्यात्मी चेतना इसलिए आज भारत दुनिया को योग और आयुर्वेट से लेकर परियावरन रक्षा जैसे विश्यो पर दिशा दे रहा है मैं मानता हूँ भारत के इस योगदान का एक हैम हिस्सा हमारा भारत ये संगीत भी है ये जिम्मेदारी आपके हाथों में है हम अपनी इस विरासत को उनी मुल्यों के साथ जिमंत रखे और आगे बढ़ाएं और विश्व शांती का एक माध्यम बनाएं ये हम सब की जिम्मेदारी है मुझे पुरा विस्वास है संगीत जगत से जुड़े आप सभी लोग इस जिम्मेदारी का निर्वहन करेंगे और एक नए भारत को दिशा देंगे इसी विस्वास के साथ मैं आप सभी का रज़े से धनवाद करता हूँ मंगेश्वर परिवार का भी मैं रज़े से धनवाद करता हूँ कि आपने दीजी के नाम से इस प्रथम पुरसकार के लिए मुझे चुना लेकिन हरीजी जब सम्मान पत्र पढ़ रहे थे तो मैं सोच रहा था कि मुझे जब कई बार पढ़ना पढ़ेगा और पढ़कर के मुझे नोट बनानी पढ़ेगी कि अभी मुझे इस में से कितना कितना पाना बाकी है अभी भी मेरे में कितनी कितनी कमिया है उसको पूरा मैं कैसे करूँ दीदी के आशिरवात से और मंगेश के परिवार के क्यार से मुझे में जो कमिया है उन कमियों को आज मुझे सम्मान पत्र के द्वारे प्रस्तुत किया है मैं उन कमियों को पूरा करने का प्रयास करूँगा बहुत बहुत धन्यवार नमस्कार जजिती पासाओ